P2P lending एक ऐसा कॉन्सेप्ट जो कि आपको एक प्रेडिक्टेबल रिटर्न्स प्रोवाइड करने की गारंटी देती है, but with no security. Multiples of P2P lending platforms आपको मार्केट में देखने को मिल जाती हैं, जिसमें से हम कुछ सिलेक्टिव, कुछ गिने चुने p2p lending platform के साथ ही इन्वेस्ट करना प्रेफर करते हैं, जो कि हमें exactly with complete liquidity options के साथ जो है हमें एक प्रेडिक्टेबल रिटर्न्स प्रोवाइड करती है। बट इन सब के बीच हमारा जो प्रेफरेंस होता है p2p lending platform का, वो टाइम बाय टाइम चेंज होता रहता है। Previously 12% club one of the best p2p lending platform था फॉर Investing, बट करेंटली अगर देखें तो वो कुछ खास काम नहीं कर रहा है। इस बीच mobikwik xtra काफ़ी पॉपुलर हुआ p2p lending investment के लिए। इवन मैंने भी काफ़ी लंबे समय तक उसमें इन्वेस्ट किया था एंड अभी भी कुछ पैसे हमने इन्वेस्ट कर रखे हैं। बट आरबीआई के जो गाइडलाइंस हैं वो डे बाय डे स्ट्रिक्ट होते जा रहे हैं और साथ ही साथ यहाँ पर कुछ p2p lending platforms हैं जो कि इनके स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस को भी अच्छे से फॉलो नहीं कर रही हैं। And because of RBI guidelines या फिर रेस्ट्रिक्शंस, जो p2p lending platforms हैं ना, इनको भी बहुत सारे स्ट्रिक्टली रेगुलेशंस फॉलो करने पड़ रहे हैं, जो कि पहले ये काफ़ी फ्लेक्सिबल रखती थी फॉर द यूज़र्स की जब चाहे वो तब विड्रॉवल कर लें और जब चाहे तब इन्वेस्ट करके अपने डेली रिटर्न्स भी देख पाएँ। But because of RBI guidelines ये सारी चीज़ें बहुत ही जल्द हटने वाली है इन p2p lending platform से। अगर हम बात करें mobikwik xtra या फिर 12% क्लब या फिर इस टाइप की जो भी ये short p2p lending platform है, यहाँ पर आपको डेली इंटरेस्ट क्रेडिट होते हुए देखने को मिलता है। सेकेंडली, आप जब चाहे तब विड्रॉवल भी कर पाते थे, और जो कि आपके अकाउंट में within 24 hour banking working hour के अंदर जो है बैंक अकाउंट में विड्रॉवल हो सकता था, हो सकता है अभी भी, but because of RBI guideline शायद ये डिले हो सकता है। इन सब के अलावा इस वीडियो में हम कुछ अल्टरनेटिव ऑप्शंस के बारे में भी जानेंगे जो मार्केट में अभी भी अवेलेबल है mobikwik xtra के अल्टरनेटिव। क्यों? क्योंकि p2p lending एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जहां पर बहुत सारे p2p lending platforms हमेशा के लिए फेवरेबल या फिर हमेशा के लिए अपना बेस्ट लेवल मेंटेन नहीं कर पाई हैं। कुछ गिने चुने p2p lending platform है जो कि काफ़ी अच्छा मेंटेन कर सके हैं लंबे समय से। पहले 12% क्लब काफ़ी फेमस था, बहुत ही डिमांडिंग था, लोग प्रेफर करते थे इस पर इन्वेस्ट करना। बट अगले 1 से 2 साल के बाद वहाँ पर अगर हम देखें तो लोग और इन्वेस्ट करना प्रेफर नहीं कर रहे हैं। करंटली अगर बात करें तो काफ़ी टर्म्स एंड कंडीशंस के बाद जो यहाँ पर आपको अप टू 11 टू 12% तक का रिटर्न्स मिल रहा है। रिसेंटली mobikwik xtra की बात करें तो लैंड बॉक्स के साथ इनका पार्टनर है, बोल सकते हैं आप लैंडिंग पार्टनर है लैंड बॉक्स। इनके साथ पार्टनर करके mobikwik xtra आपको 12% से लेकर के 13, that means कि 13% तक का रिटर्न्स प्रोवाइड कर रही है। लेकिन अगेन हमें भी बहुत सारे कमेंट्स रिगार्डिंग mobikwik xtra देखने को मिले हैं, जहां पर लोगों का विड्रॉवल ऑन टाइम नहीं हो रहा है। विड्रॉवल की अगर बात कर रहे हैं तो लोग, किसी ने जनवरी को विड्रॉवल रिक्वेस्ट किया था बट फरवरी तक पैसा उनके अकाउंट में अब तक नहीं आया। आई विश कि उनका आ चुका हो। एंड कुछ लोगों ने दो से चार दिन पहले विड्रॉवल रिक्वेस्ट डाला था बट उनके अकाउंट में पैसे अभी तक नहीं आए। अब इसके पीछे क्या रीजंस हो सकते हैं ये तो आपको mobikwik xtra के सपोर्ट डेस्क से ही मालूम पड़ेगा, लेकिन मोस्टली रीजन ये हो सकता है as per my research either एक टेक्निकल इशू होगा, दूसरा हो सकता है कि आपके किसी दूसरे बैंक अकाउंट में आपका पैसा आ गया हो, आपको मालूम ना हो, तीसरा आप जब अपना विड्रॉवल कर रहे हो mobikwik xtra पर तो आपको एक स्ट्रैटेजी समझनी पड़ेगी कि आखिर mobikwik xtra काम कैसे करता है। मान के चलते हैं कि mobikwik xtra पर आपने पाँच हज़ार रुपये का इन्वेस्ट किया, तो ये पाँच हज़ार रुपये कहाँ जाता है? P to P lending, that means कि पीयर टू पीयर लैंड होता है। That means कि कुछ किसी लोगों को, कुछ लोगों को आपके पैसे बोरो, that means कि एज ए लोन दिए जाते हैं। क्लियर? तो अगर ये पाँच हज़ार रुपये दस या फिर पचास लोगों को अगर दिए जा रहे हैं आपके पैसे, तो ये एक लोन का पोर्टफोलियो जो है आपके नाम पर तैयार हो जाता है पाँच हज़ार रुपये का। अब इस लोन को, that means कि आपने जो पाँच हज़ार रुपये इन्वेस्ट किया है, आप चाहते हैं दो से चार दिन या फिर एक हफ्ते या फिर एक महीने के बाद ही जो है इसे क्विकली विड्रॉल करना, राइट? और mobikwik xtra क्या बोलता है कि आपका विड्रॉवल जो है ट्वेंटी फोर आवर के अंदर जो है आपके अकाउंट में बैलेंस क्रेडिट हो जाएगा। वो इस बेसिस पर बोलता था कि आपका जो ये पोर्टफोलियो था ना, जैसे आप सेल करने जाओगे, that means जैसे आप विड्रॉल करने जाओगे, तो आपके इस पोर्टफोलियो को एक दूसरे इन्वेस्टर को, जो कि अगेन कोई ना कोई होगा जो पाँच हज़ार या फिर दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करने के लिए आया होगा, उसे आपका ये लोन पोर्टफोलियो ट्रांसफर कर दिया जाएगा और ये पाँच हज़ार रुपये जो है ला करके आपको दे दिया जाता था, एंड पाँच हज़ार रुपये प्लस इंटरेस्ट जो भी बनता था, ठीक है। इसी प्रकार से ओवरऑल जो है mobikwik xtra यहाँ पर काम कर रहा था, जो कि आरबीआई के गाइडलाइंस में ये अब तक ऐसा कुछ डिटेल में नहीं बताया गया है, ठीक है। तो अगर ये ट्रांजैक्शंस, इनका जो लोन, आपका जो लोन पोर्टफोलियो है वो दूसरे बॉरोवर को अगर टाइम पर नहीं जा पाता है, जो कि बैकएंड में हो रहा है, ये हमारे पास क्लियरली ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो शायद इसके लिए भी आपका ये विड्रॉवल होने में डिले हो रहा है, जो कि max to max five to seven working days लेना चाहिए। अगर इससे भी ज़्यादा ले रहा है ना तो इट्स ए सीरियस कंसर्न. आपको यहाँ पर इनके सपोर्ट डेस्क पर कॉल करने की कोशिश करनी चाहिए, और अगर नहीं हो पाता है, ऑब्वियसली पॉसिबिलिटीज है कि इनका कॉल वगैरह आपको ना लगे, तो आप क्या कर सकते हो, आप ले सकते हो इनकी हेल्प डेस्क पे जा सकते हो। यहाँ पर क्या कर सकते हो कि mobikwik xtra के सेक्शन पे ही आओगे, आप सेटिंग पे जाओगे ना तो आपको देखने को मिल जाएगा हेल्प का, या फिर बहुत सारे ऑप्शन आपको कहीं ना कहीं हेल्प का या फिर सपोर्ट का सेक्शन देखने को मिल जाएगा। वहाँ पर आपको ये पूछेंगे भैया क्या कंसर्न है, क्या प्रॉब्लम है, आप अपना प्रॉब्लम डिटेल में बताओ, चार्ट में बताएंगे, बोलेंगे। आप अपना कंसर्न, आपका जो प्रॉब्लम है वो डिटेल में बताइएगा। हो सकता है कि आपसे ये स्क्रीनशॉट मांगे, तो स्क्रीनशॉट में आपको क्या देना है, आपने लास्ट ट्रांजैक्शन का जो कि आपको पेंडिंग दिखाता होगा उस स्क्रीनशॉट को आपको यहाँ पर डाल देना है।
अब इसके बाद आइदर हो सकता है कि वो आपको कॉल करे कि भैया आपका जो पैसा है हमने क्रेडिट कर दिया आपके बैंक अकाउंट में, ज़रा आप चेक कर लो। और अगर ऐसा नहीं होता है तो आपके पास एक और ऑप्शन है, प्ले स्टोर पर mobikwik xtra अगर आप फीडबैक देते हो तो इसके थ्रू से भी जो है आपको ये कॉल्स या फिर मैसेजेस आपको कर सकते हैं। तो अल्टीमेटली अगर देखा जाए पैसा आपका सेफ है, पैसा आपका डूबने वाला नहीं है और ना ही mobikwik xtra कहीं भागने वाला है। अगर हम बात करें 12% क्लब की भी, तो यहाँ पे जितने भी इन्वेस्टर्स थे ना, किसी का भी पैसा डूबा नहीं है। हाँ, भले ही इंटरेस्ट जो रिटर्न्स था वो थोड़ा बहुत अफेक्ट हुआ होगा, बट पैसा इनका नहीं डूबेगा, किसी का भी पैसा यहाँ पर नहीं डूबेगा। इसलिए क्योंकि आपका पाँच हज़ार रुपये भी ना वो मल्टीपल्स ऑफ बोरोवर्स को डिस्ट्रीब्यूट होता है, ना कि सिर्फ और सिर्फ एक ही बंदे को डायरेक्टली आपके पाँच हज़ार रुपये दे दिए जाते हैं ताकि वो डिफॉल्ट करेगा तो आपको पैसे नहीं मिलेंगे। ऐसा नहीं होता है। क्यों बता रहा हूँ आपको ऐसा? क्योंकि जब आप जाओगे, आपका स्टेटमेंट देखने जाओगे ना, बोरोवर का स्टेटमेंट आपको देखने को मिल जाएगा 12% क्लब के ही सेटिंग वाले सेक्शन में जब आप जाओगे तो वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि किस किस लोगों को, कितने कितने लोगों को कितने कितने रुपए आपके कितने लोगों को डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं। उस बेसिस पर आपको देखने को मिल जाएगी। चलिए आपका पैसा और as a portfolio of loan distributed है, आपका रिटर्न्स भले ही अफेक्ट होगा अगर होता भी है तो, बट आपका पैसा यहाँ पर कंप्लीटली अफेक्ट नहीं होगा। इसके बाद हम कुछ अल्टरनेटिव प्लेटफॉर्म्स के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर और भी दो तीन प्लेटफॉर्म्स आ गई हैं मार्केट में, जो कि दो तीन नहीं multiples of P to P lending platform जो कि आपको 12% का रिटर्न्स प्रोवाइड कर रही हैं। But just like mobikwik xtra या फिर जस्ट लाइक 12% क्लब का जो रिटर्न्स प्रोवाइड करने वाले प्लेटफॉर्म्स है वो गिने चुने एक दो ही हैं। अगर हम multiple P to P lending platform की बात करें तो हाँ, यहाँ पर आपको 12% का मिलता है रिटर्न्स, लाइक यूनिवेस्ट हो गया या फिर फेलो हो गया, बट यहाँ पर आपको विथ एक कंडीशन 12% रिटर्न्स मिलता है। पहला कंडीशन ये होता है कि मिनिमम 10, 12, 25 हज़ार रुपये का जो आपको यहाँ पर मिनिमम आपकी इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए। इसके साथ ही साथ मिनिमम 6 मंथ से लेकर के अप टू 12 मंथ के लॉक इन पीरियड के बाद ही जो है आपके यहाँ पर 12% का रिटर्न्स मिल पा रहा है। तो ये काफ़ी लेंदी है। बट अगर आप same to same mobikwik xtra या फिर 12% क्लब के जैसा ही एक प्लेटफॉर्म एक्सपीरियंस करना चाहते हैं जहाँ पर आपका इंटरेस्ट डेली क्रेडिट हो और जब आप विड्रॉवल करें तब विद इन 2 डेज या फिर विद इन 1 डेज आपके पैसा आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाए, तो वहाँ पर आते हैं दो प्लेटफॉर्म। एक है ब्रांच लोन। ब्रांच लोन तो लोन प्रोवाइड करता है, बट ब्रांच का एक Investing ऑप्शन भी है। ब्रांच लोन एप्लीकेशन इंस्टॉल करोगे ना तो वहीं पर आपको Investing का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अब ब्रांच लोन की अगर बात करें तो इनका भी लेंडिंग पार्टनर है लैंड बॉक्स। लैंड बॉक्स की अगर बात करें तो ये काफ़ी एक पॉपुलर एंड रेप्यूटेड प्लेटफॉर्म है जो कि लंबे समय से इनका रिटर्न्स का पोर्टफोलियो एवरेज मेंटेन किया गया है। 12 से 13% का, फिर 11 से 12% का जो है एवरेज ये लैंड बॉक्स अपने बॉरोअर्स को रिटर्न्स दे रही हैं, देती आती हैं। लेंडबॉक्स में अगर आप डायरेक्टली इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आप पर एनम के साथ जा सकते हो। यहाँ भी आपको अच्छा खासा रिटर्न्स मिल सकता है, बशर्ते कि आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना होगा और एक मिनिमम पच्चीस, दस, पंद्रह हज़ार रुपये का जो है आपको Investing करना होता है। अगर आपको पर एनम में Investing स्टार्ट करनी है तो मैं आपको उसका भी लिंक दे दूंगा। पर एनम भी काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू से आप Investing लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छा प्लान कर सकते हो। बट ब्रांच Investing में की अगर बात करें तो यहाँ पर आप मिनिमम 1500 या फिर 1000 रुपये से आप Investing स्टार्ट कर सकते हो। अप टू 10 लाख रुपये तक आप डाल सकते हो, that means कि इन्वेस्ट कर सकते हो। 12% तक का, अप टू 12% तक का आपको यहाँ पर रिटर्न्स मिल सकता है और किसी टाइप की कोई भी चार्जेस नहीं होती है एंड डेली आपको यहाँ पर इंटरेस्ट क्रेडिट होते हुए देखने को मिलेगा। जो दूसरा p2p lending platform है that is मूल। मूल एक ऐसा p2p lending platform है जो कि आपको अलाउ करता है मिनिमम 100 रुपीज से भी इन्वेस्ट करने को इन the p2p lending. ये और यहाँ पर आपको 10% से लेकर के 12% तक का रिटर्न्स मिल सकता है मूल एप्लीकेशन पर इन्वेस्टमेंट का। इसके अलावा ये आपको और भी बहुत सारे सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं फॉर द Investing, अगर आप चाहें तो वो भी आप चेक कर सकते हैं। और अगर आपको इन एप्लीकेशंस के बारे में डिटेल में जानकारी चाहिए तो आई बटन पे मैंने लिंक दे रखा है, आप जा करके अगर आपको ब्रांच Investing के बारे में जानना हो या फिर मूल एप्लीकेशन के बारे में तो आप जा करके विजिट करके डिटेल में देख सकते हैं। दैट्स ऑल फ्रेंड्स, आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव एंड यूजफुल लगी होगी। किसी टाइप की कोई भी क्वारी हो या फिर फीडबैक हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें, because that's definitely help us to improve our videos. आपके क्वेश्चंस के बेसिस पर ही ना बहुत सारे लोगों के सोल्यूशंस भी निकल आते हैं। धन्यवाद।